नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। कर्मफलदाता शनि वक्री 5 जून 2022 मिथुन राशि 5 जून से 12 जुलाई 2022 शनिदेव स्वयं बनाएंगे रंक से राजा, ये छह कार्य हर हाल में होकर रहेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं न्याय और कर्मफलदाता शनिदेव 5 जून 2022 को वक्री होने जा रहे हैं। तो शनिदेव के इस वक्री काल का मिथुन राशि के जातकों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, शनिदेव आने वाले समय में आपके जीवन में किस प्रकार की परिस्थितियों का निर्माण करेंगे, क्या शनिदेव आपको मिथुन राशि के जातकों को रंक से राजा बनाएंगे, और साथ ही शनिदेव की इस वक्री काल की अवधि में कौन से ऐसे छह कार्य हैं जो आपके होकर रहेंगे। संपूर्ण विषय की जानकारी इस वीडियो में हम आपको साझा करेंगे, चाहे वो आपका व्यापार हो, करियर हो, आपका पारिवारिक जीवन हो, दाम्पत्य जीवन हो, एजुकेशन हो, लव लाइफ हो, विदेश की यात्राएं हो, हर किसी के बारे में जानकारी साझा करेंगे। इसलिए यदि आप मिथुन राशि के जातक हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि यह वीडियो मिथुन राशि के जातकों आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो दोस्तों, शनिदेव 5 जून 2022 को अपनी स्वराशि कुंभ राशि में वक्री होंगे और यहाँ पर यह 12 जुलाई 2022 तक वक्रीगत अवस्था में रहेंगे। हालांकि 12 जुलाई को शनिदेव वक्री होते हुए पुनः एक बार मकर राशि में प्रवेश करेंगे, लेकिन हम यहाँ पर 5 जून से 12 जुलाई तक शनिदेव आपको क्या फल देंगे मिथुन राशि जातकों, इसके बारे में जानेंगे। मिथुन राशि के जातकों, शनिदेव को न्याय और कर्म फल देवता कहा जाता है। देखिए, शनि की ढैया और शनि की साढ़े साती में व्यक्ति के द्वारा किए गए कर्मों का फल आपको प्राप्त होता है। शनिदेव की कृपा जिस भी जातक के जीवन पर पड़ जाए तो ऐसे जातक को रंग से राजा बनने में बिल्कुल भी देरी नहीं लगती। यदि शुभ दृष्टि हो शनिदेव की तो विशेषकर लाभ होता है और अच्छे भाव पे बैठे हों, उच्च के हों, अपने स्वराशि गति हों तो विशेष लाभ होता है। यहाँ पर देखिए, शनिदेव अगर अशुभ यानी खराब स्थिति में बैठे हों, नीच स्थिति में बैठे हों, अशुभ पाप ग्रहों के प्रभाव में हो तो शनिदेव फिर जातक को राजा से रंक भी बना देते हैं। और अगर खराब दशा चल रही हो तो विशेषकर जातक के जीवन में खराब दशाएं भी आनी प्रारंभ हो जाती है। दोस्तों, शनिदेव जितनी शुभ दृष्टि में रहेंगे, जितने अच्छे यानी कि भाव में बैठेंगे, उतने ही आपको अच्छे लाभ देंगे। वहीं अगर शनिदेव अच्छी स्थिति में ना हो, अच्छे पोजीशन में कुंडली में ना बैठे हों तो जातक को परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है, क्योंकि अनेक प्रकार के कष्टों को भी भोगना पड़ता है। दोस्तों, शनिदेव 5 जून को यहाँ पर मिथुन राशि को आपके भाग्य भाव पे यानी कि वक्री होने जा रहे हैं नवम भाव पे, जो कि भाग्य भाव नवम भाव एक बेहद अच्छा भाव माना जाता है। तो यहाँ पर अब ये 5 जून से लेकर 12 जुलाई तक वक्री अवस्था में रहेंगे। तो इसमें आपके ऊपर क्या प्रभाव डालेंगे आज इस वीडियो में जानेंगे। तो देखिए मिथुन राशि के जातकों, इसमें आपका व्यापार, करियर, दाम्पत्य जीवन, पारिवारिक जीवन, एजुकेशन, स्वास्थ्य, लव लाइफ सभी के क्षेत्रों में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो आइए जानते हैं विस्तार से। सबसे पहले जानेंगे मिथुन राशि के जातकों की आपका करियर और बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा। तो देखिए मिथुन राशि के जातकों, नवम भाव पे कर्म फलदाता न्याय के देवता शनिदेव वक्री होने जा रहे हैं। तो आपको एक तो इसमें यानी कि अनेक प्रकार के शुभ कार्य करने का मौका मिलेगा, लेकिन नौकरी में आपको पदोन्नत होगी। नौकरी में पहला कार्य पूरा होगा प्रमोशन को लेकर, सैलरी में वृद्धि को लेकर, साथ ही साथ बिजनेस व्यापार में दूसरा कार्य पूरा होगा कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर या धन को लेकर अच्छी सफलता मिलेगी, क्योंकि शनिदेव स्वयं बनाएंगे इसमें आपको रंग से राजा। यानी कि इसमें अगर आपकी आमदनी कम है या फिर आप व्यापार में वृद्धि नहीं कर पा रहे थे अभी तक, या नौकरी में प्रमोशन नहीं हो पा रहा था, तो इन सभी क्षेत्रों में शनिदेव आपको दिलाएंगे सफलता। इसलिए कहा है कि शनिदेव स्वयं बनाएंगे रंग से राजा। तो इस समय शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि बरसेगी और अनेकों जगहों से आपको धन का लाभ होगा। धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। व्यापार में वृद्धि होगी, अनेक प्रकार के आपको लाभ देखने को मिलेंगे। जो व्यापार जो व्यापार अभी तक आपके धीमे थे उन व्यापार में लाभ होगा। नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत करेंगे, नए बिजनेस व्यापार में आपको तरक्की मिलेगी। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। यानी कि व्यापारिक दृष्टि से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा उम्मीद से कहीं ज़्यादा आपको लाभ होगा और बिजनेस व्यापार का आप विस्तार करेंगे, नए बिजनेस व्यापार की आप स्थापना कर सकते हैं। साथ ही आपका पारिवारिक जीवन काफ़ी सुखमय रहेगा। परिवार में आपको अविवाहित जातकों के लिए तीसरा कार्य पूरा होगा। विवाह के लिए शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। शनिदेव की कृपा से इस समय आपके घर में सुख शांति का माहौल बना रहेगा। धार्मिक यात्राएं पर आपके पिताजी जा, जा सकते हैं, माताएं जा सकती हैं। मा, माता पिता को आप धर धार्मिक यात्राएं करा सकते हैं, धार्मिक कार्यक्रम कर सकते हैं आप माता पिता के उपलक्ष्य में। साथ ही साथ कुछ आपके घर में शुभ कार्य हो सकते हैं, शुभ मांगलिक कार्य हो सकते हैं, शादी विवाह का आयोजन होगा। चौथा कार्य पूरा होगा बैंक से लोन के रूप में। बैंक से लोन के मंजूर में मिथुन राशि के जातकों आपको आपके आर्थिक जीवन में और आपके वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। धन संपत्ति में इजाफा होगा, दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा, पार्टनर में कोई काम कर रहे हैं तो विशेष लाभ होगा। साथ ही साथ बता दें कि भाग्य में वृद्धि होगी, भाग्य का इजाफा होगा, किस्मत आपकी पलटेगी, क्योंकि शनिदेव स्वयं बनाएंगे इसमें रंग से राजा। पांचवा कार्य होगा पूरा आपको संतान और जीवन साथी से अच्छे संबंधों को लेकर। जीवन साथी से मधुर संबंध बने रहेंगे, जीवन साथी के साथ काफ़ी अच्छे रिश्ते रहेंगे। जीवन साथी आपको इसमें बेहद अच्छे यानी माहौल देखने को मिलेगा, जीवन साथी का साथ मिलेगा। अच्छे कार्यों की आप उपलब्धियां प्राप्त करेंगे। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे उनमें विशेषकर सफलताएं प्राप्त होंगी। यानी कि इस समय आपकी आमदनी तो बढ़ेगी, साथ ही साथ शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि भी बढ़ेगी और जीवन साथी के साथ मधुर संबंध तो ही प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी। लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा।
प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी। आप दोनों के बीच में यानी कि काफ़ी अच्छे रिश्ते रहेंगे और अपनी शादी के लिए भी आप एक दूसरे से चर्चाएं कर सकते हैं, कुछ गिफ्ट वगैरह खरीद सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। स्टूडेंट के लिए इस समय बहुत अच्छा रहेगा, विद्यार्थियों के लिए बहुत खूबसूरत रहेगा। शनिदेव की कृपा से आपको बेहतर रिजल्ट आएगा और ये पांचवा कार्य यानी आपका रिजल्ट के रूप में होगा और छठा कार्य आपको विदेश की यात्राएं हो सकती हैं, विदेश जाने के सपने पूरे होंगे। भगवान शनिदेव की कृपा से इस समय आपके विदेश में भी विशेष लाभ होता हुआ नजर आएगा। धन लाभ की और मान सम्मान की प्राप्ति होगी, बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य को लेकर जो समस्याएं थी मिथुन राशि के जातकों वो 12 जून से 12 जुलाई तक के बीच में बेहतर स्वास्थ्य का लाभ ले पाएंगे। शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि 12 जून से 12 जुलाई तक आपके लिए रहेगी, यानी कि 12 जून से 12 जुलाई 2022 तक का जो समय रहेगा बहुत ही बेहतर रहने वाला है। इसमें दोस्तों में इजाफा होगा। समाज में मान सम्मान और राजनीतिक क्षेत्रों में आपको बड़े पद मिल सकते हैं। घर परिवार में महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां बढ़ सकती है। घर परिवार के सुख साधन में वृद्धि करेंगे। बड़े अधिकारियों से आपके संबंध मधुर रहेंगे। नई जॉब लगेगी और साथ ही साथ रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। धन के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे और आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। नए घर का निर्माण करेंगे, गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, साथ ही साथ सुख समृद्धि में लाभ होगा। धन और संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। इसमें आपको यह समय शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि प्राप्त रहेगी। शनिदेव की कृपा से आपको इसमें आपके पराक्रम में वृद्धि होगी और शौर्य और साहस का परिचय देंगे। नए घर का निर्माण करेंगे, सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, नए लोगों से मुलाकातें हो सकती है, प्रतिष्ठित व्यक्तियों का आपके घर में आना जाना हो सकता है। मिथुन राशि को अगर शुभ यानी कि शनिदेव को और भी ज़्यादा शुभ करना चाहते हैं तो शनिदेव के उपाय इसमें जरूर करें। यानी 12 जुलाई से लेकर यानी कि 12 जून 5 जून से लेकर 12 जुलाई तक मिथुन राशि के जातकों आपको शनिदेव के कुछ उपाय करके बेहतर से बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि आपको इसमें काली उड़द काले तिल का दान करें, शनि मंदिर में जाकर सरसों का तेल का आप दीपक जरूर जलाएं और कोशिश करें कि आप ओम सम शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करें और विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ जरूर करें। तो ये था आज की इस वीडियो में मिथुन राशि वाले जातकों के लिए 5 जून से लेकर यानी कि शनिदेव के इस वक्री काल की अवधि में 5 जून से लेकर 12 जुलाई 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखें जय शनिदेव। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। जय शनिदेव।